तो दोस्तों आज की video में आपका स्वागत है। मैं हूं आप लोगों का दोस्त अभिषेक और दोस्तों आज के video में मैं बात करूंगा SQL के और नए कॉन्सेप्ट की। जी हां, सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, बहुत ज्यादा काम आता है। क्या नाम है इसका? joins। जी हां, joins की बात करेंगे आज हम इस video में, बट joins के कुछ अलग कॉन्सेप्ट्स देखेंगे। हाँ, मैं अलग कॉन्सेप्ट कौन से कह रहा हूं, चलिए मैं लिख देता हूं यहां पे स्क्रीन पर। तो कॉन्सेप्ट्स कौन से हैं, एक हम सीखेंगे आज UNION क्या होता है, ज्वाइन के अंदर UNION कैसे करते हैं और UNION ALL हम लोग कैसे करते हैं, ये क्या कॉन्सेप्ट है। उसके अलावा हम लोग यहां पर INTERSECT नाम का भी कॉन्सेप्ट सीखेंगे, साथ ही हम यहां पर EXCEPT नाम का कॉन्सेप्ट सीखेंगे। तो दोस्तों ये चार कॉन्सेप्ट हैं जो कि जबरदस्त हैं और काफी अमेजिंग है, जो आप लोगों के काम को और इजी बनाते हैं और ये सारे कॉन्सेप्ट आप लोगों को सीखने चाहिए प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग के साथ। चलिए शुरू करते हैं। ज्वाइन के एक और कॉन्सेप्ट की हम बात करने वाले हैं अगली video में, बट अभी फिलहाल के लिए ये कॉन्सेप्ट आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। ज्वाइन अगर दो अलग-अलग डेटास के साथ आप करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे, लेकिन अगर आपका डेटा बिल्कुल सिमिलर हो तब ज्वाइन कैसे काम करता है, यहां पर ये सीख रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम दो डेटाबेस क्रिएट करेंगे। सबसे पहले तो आपको मैं क्वेश्चन दिखाता हूं और फिर शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर है मेरे पास एक टेबल जिसमें मैथ नाम की टेबल दी हुई है आपको। तो करना क्या है, आपको मैथमेटिक्स स्टूडेंट्स की टेबल बनानी है, मैथ स्टूडेंट्स की टेबल बनानी है। तो उसके अंदर आप लोगों को एक स्टूडेंट आईडी दी है जिसका डेटा टाइप इंट है और नेम दिया है, ग्रेड दिया है और मार्क्स दिए हैं। तो आप ये टेबल सबसे पहले क्रिएट कर लीजिए। तो सिंपली मैंने इसे कॉपी पेस्ट किया और कंट्रोल एंटर प्रेस करके मैंने ये टेबल जो है क्रिएट कर दी है। चलिए बात करते हैं दूसरी चीज की। अब दूसरा टेबल भी क्रिएट कर लेते हैं और ये है हमारा दूसरा टेबल जो हम लोग यहाँ पे बनाने वाले हैं और वो है साइंस के स्टूडेंट्स की टेबल। तो साइंस के स्टूडेंट की टेबल भी मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दी है और ये भी कंट्रोल एंटर के साथ मैंने बना दी है। अब दोस्तों क्या करने वाले हैं हम लोग, इन दोनों में हम लोग डेटा इंसर्ट करेंगे। तो चलिए देखते हैं डेटा कैसे डालेंगे। और यहां पर है हमारे पास कुछ डेटा, जैसे पांच रिकॉर्ड मेरे पास मैथ स्टूडेंट्स के हैं और साइंस के भी मेरे पास कुछ पांच ही रिकॉर्ड्स हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे होगा। सिंपल आपको इंसर्ट इनटू वाली कमांड लिखनी है और इसे मैं यहां से कॉपी कर लेता हूं और यहां पर पेस्ट करके अब मैं मैथ स्टूडेंट्स के अंदर ये जो रिकॉर्ड है वो डाल देता हूं। तो मैंने कंट्रोल एंटर प्रेस किया और ये रिकॉर्ड मैथ वाले स्टूडेंट्स के अंदर आ चुका है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं हमारे पास नेक्स्ट रिकॉर्ड की। तो नेक्स्ट रिकॉर्ड हमारे पास ये है जिसको हम लोग साइंस स्टूडेंट वाले रिकॉर्ड के अंदर डाल देंगे। तो यहां पर मैंने साइंस स्टूडेंट के भी रिकॉर्ड को एंटर कर दिया है और अब शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं दोनों रिकॉर्ड्स हमारे सामने हैं या नहीं। तो let's see, अब हम हमारी SQL video वाली जो लिस्ट है इसके अंदर चेक कर लेते हैं कि क्या हमारे पास दोनों रिकॉर्ड्स अवेलेबल हैं। तो इसके लिए हम लोग को यहां पे जाना होगा। सबसे पहले हम करेंगे रिफ्रेश। रिफ्रेश करते ही हमा-, हमारे पास आ जाएगी टेबल। टेबल के अंदर अगर आप चेक करें तो आपके पास मैथ स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड अवेलेबल है। इस पे आप क्लिक करें, यहां टेबल का सेक्शन, इस पे क्लिक करेंगे तो आपके पास मैथ स्टूडेंट का रिकॉर्ड मिल जाएगा।
साथ ही बात करें दूसरा साइंस स्टूडेंट का रिकॉर्ड, तो साइंस स्टूडेंट के रिकॉर्ड पे भी आपने क्लिक किया तो आपको साइंस स्टूडेंट का रिकॉर्ड भी यहां पर दिखाई दे रहा है। तो मैथ्स स्टूडेंट का रिकॉर्ड ये है, साइंस स्टूडेंट का रिकॉर्ड ये है। अब दोस्तों शुरू करते हैं हमारा कॉन्सेप्ट। तो लेट्स सी, अब बात करते हैं हमारे पास सबसे पहले कॉन्सेप्ट की, जिसका नाम है UNION. दोस्तों जब भी आप UNION यूज करते हैं तो आप लोगों को याद रखना है कि आप लोगों का रिकॉर्ड दोनों के दोनों डेटा के अंदर सेम होना चाहिए, तभी आप UNION कर सकते हैं। ऑर्डर चेंज नहीं होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, that is very very important. मान लीजिए आपका पहला नेम स्टूडेंट आईडी है तो आप यहां पर आईडी रख सकते हैं अपने फर्स्ट रिकॉर्ड के अंदर, और दूसरे में आप नेम की जगह कस्टमर नेम लिख सकते हैं, पर जो ऑर्डर है वो नहीं बिगड़ना चाहिए। यानी अगर आपने फर्स्ट रिकॉर्ड के अंदर अपना ऑर्डर ये रखा है, इसमें पहले आईडी, फिर नेम, फिर ग्रेड, फिर मार्क्स ये रखा है, तो दूसरे वाले जो टेबल है, दूसरे वाले टेबल में भी अपना ऑर्डर आपको यही रखना पड़ेगा। यानी आपको ऑर्डर चेंज नहीं करना है, अदरवाइज आपको रिकॉर्ड मर्ज होकर नहीं दिखाई देगा। तो ये क्या करेगा, रिकॉर्ड को कंबाइन करेगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूं। इसको मैंने सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करके मैं इसे कर रहा हूं पेस्ट, और अब आप चेक करिएगा उधर एक दो तीन चार पांच, ये चार पांच रिकॉर्ड है, और यहां पर तीन चार छह सात आठ ये रिकॉर्ड है। तो चलिए अगर इसे UNION के साथ कंबाइन किया जाए तो कंट्रोल एंटर हिट करते ही आप चेक करेंगे दोनों रिकॉर्ड आपस में कंबाइन हो चुके हैं। अब इसके अंदर आप लोगों को क्या ध्यान रखना है, इसने कंबाइन तो कर दिया लेकिन रिकॉर्ड डुप्लीकेट जो है वो रिमूव कर दिए। अच्छा ये कैसे पता चला, चलिए मैं आपको दिखाता हूं कैसे। तो लेट्स सी, आप लोग चेक करिएगा, मेरे पास एक दो तीन चार पांच छह सात आठ सारे रिकॉर्ड्स आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपको करंट डेटा में दिखाऊं तो हमारे पास यहां पर पांच रिकॉर्ड्स हैं, और वहां पर अगर आप चेक करें तो यहां पर आपको तीन और चार रिकॉर्ड्स भी दिखाई दे रहे हैं। अगर आप थ्री और फोर रिकॉर्ड देखें तो वो रिकॉर्ड आपके सिमिलर है, देख रहे हैं ना आप लोग, थ्री और फोर रिकॉर्ड आपके सिमिलर है, जो कि इस डेटा में भी है और इस डेटा में भी है। दोनों डेटा में थ्री और फोर रिकॉर्ड सिमिलर है, लेकिन सिर्फ आपको कितने रिकॉर्ड दिखाई दे रहे हैं। अगर मैं बात करूं आपके साइंस वाले डेटा के अंदर तो टोटल पांच रिकॉर्ड इसके अंदर है, और अगर इसके अंदर देखा जाए तो आपके पास टोटल रिकॉर्ड पांच है। तो टोटल रिकॉर्ड जो आपके पास आने चाहिए थे इस फॉर्मेट से वो आने चाहिए थे दस, लेकिन आ कितने रहे हैं, सिर्फ आठ रिकॉर्ड आ रहे हैं, यानी दो रिकॉर्ड जो डुप्लीकेट है वो गायब हो चुके हैं। समझ गए आप लोग? तो बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आप लोगों को इस तरह से करना है UNION कॉन्सेप्ट। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की, जिसका नाम है UNION ALL. अगर आप UNION ALL करेंगे तो यहां पर क्या होगा, सारे रिकॉर्ड दिखाई देंगे। चलिए देखते हैं, यहां पर इसे कॉपी करते हैं और कॉपी करने के बाद सिंपली इसे पेस्ट करते हैं, और अब हम लोग कंट्रोल प्लस एंटर करेंगे तो आप देखें यहां पर टोटल दस रिकॉर्ड ही दिखाई दे रहे हैं। आप नीचे चेक कर सकते हैं, यहां पर आपको टोटल दस रिकॉर्ड दिखाई दे रहे हैं, यानी सारे रिकॉर्ड्स आपको दिखाई दे रहे हैं, इंक्लूडिंग डुप्लीकेट भी आपको यहां पे शो हो रहा है। यानी पहला रिकॉर्ड भी पूरा है और दूसरा रिकॉर्ड भी पूरा है। समझ गए आप लोग? चलिए बात करते हैं अगला रिकॉर्ड और अगला ऑप्शन कौन सा है। यहां पर आ रहा है INTERSECT. अब INTERSECT में सिर्फ वो ही रिकॉर्ड दिखाई देंगे जो आपके कॉमन हैं। चलिए देखते हैं यहां पर, इसका मतलब आपको सिर्फ और सिर्फ दो ही रिकॉर्ड, चार्ली और डेविड वाला रिकॉर्ड दिखाई देने वाला है।
क्योंकि वही दोनों हैं जो दोनों रिकॉर्ड्स में कॉमन है। अगर आप देखें तो थ्री और फोर चार्ली और डेविड का है और थ्री और फोर चार्ली और डेविड उस डेटा में भी है, तो आपको ये दो रिकॉर्ड ही दिखने वाले हैं, सारे रिकॉर्ड्स हट जाएंगे। तो कंट्रोल एंटर प्रेस करें और आप देखिए सिर्फ दो रिकॉर्ड जो कि कॉमन है दोनों डेटा के अंदर, वो आपको यहां पे शो हो रहे हैं। तो इस तरीके से आपने इसको भी कर लिया, that is called the intersect. Okay दोस्तों, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की, और नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है that is very very important, that called except. अब दोस्तों EXCEPT का काम क्या है, आपको रिकॉर्ड दिखाएगा फर्स्ट टेबल का, और वो भी यूनिक रिकॉर्ड। याद रखिएगा कोई भी डुप्लीकेट रिकॉर्ड आपको दिखाई नहीं देगा। यानी पहले डेटा में अगर मान लीजिए आपके फर्स्ट डेटा में कोई नाम है जो बार-बार रिपीट हो रहा है तो वो आपको नहीं दिखाई देगा। तो चलिए इसको लगा के देखते हैं। सिंपली आपको क्या करना है, इसे कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद आप इसे पेस्ट करिए और कंट्रोल प्लस एंटर प्रेस करिए। अब आप देखिए फर्स्ट डेटा का डुप्लीकेट रिकॉर्ड गायब हो चुका है, क्योंकि फर्स्ट डेटा में पांच रिकॉर्ड थे लेकिन अब आपको सिर्फ तीन ही रिकॉर्ड दिखाई दे रहे हैं। कैसे, आइए चेक करते हैं। तो यहां पर मैथ के रिकॉर्ड के अंदर अगर आप चेक करें तो यहां पर कौन सा रिकॉर्ड आपका गायब है, थ्री और फोर रिकॉर्ड गायब है। अब आप चेक करें थ्री और फोर रिकॉर्ड क्यों गायब है, आपको पता चल चुका है, क्योंकि थ्री और फोर रिकॉर्ड क्या है, एक ऐसा रिकॉर्ड है जो कि डुप्लीकेट है और वो दूसरे डेटा में भी आपको मिल रहा है। ठीक है, तो ये रिकॉर्ड आप लोगों का गायब हो चुका है और बाकी जो रिकॉर्ड्स बचे हैं वो दिखाई दे रहे हैं यूनिक रिकॉर्ड्स। तो ये इसका मतलब ये है, अगर आप चाहते हैं कि आपको दूसरे टेबल से यूनिक रिकॉर्ड दिखाई दे तो भाई उसके लिए आपको क्या करना है, फर्स्ट टेबल से आपने यूनिक रिकॉर्ड देख लिया, अगर आप सेकंड टेबल से यूनिक रिकॉर्ड लिखना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, इस लाइन को ऊपर की तरफ लिख दें, यानी सेकंड टेबल को ऊपर लिखें और फर्स्ट टेबल को नीचे की तरफ लिखें। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको सेकंड टेबल से सारे यूनिक रिकॉर्ड्स दिखाई देंगे। अगर आप कंट्रोल एंटर प्रेस करें तो अब आप देखिए सेकंड टेबल से आपको यूनिक रिकॉर्ड ही दिखाई दे रहे हैं और जो डुप्लीकेट रिकॉर्ड थे वो वहां से गायब हो चुके हैं। यानी वहां पर थ्री और फोर जो कॉमन रिकॉर्ड था जो कि दोनों डेटा में था वो आपका हट चुका है। EXCEPT इस कॉन्सेप्ट का मतलब ये है। तो ये कॉन्सेप्ट आप लोगों के काफी काम आ सकता है जब दो डेटा एक सिमिलर टाइप के डेटा हो और आपको उसे कंबाइन करना हो। तो कंबाइन करने के लिए ये सारे कॉन्सेप्ट आपके बड़े यूजफुल हो सकते हैं। आप इनसे कई सारे रिकॉर्ड्स को कंबाइन कर सकते हैं। आपको ये फाइल चाहिए तो आप मुझसे डिस्क्रिप्शन में ले लीजिए, मैं डिस्क्रिप्शन में इसे डाल दूंगा, आप लोग इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसे लाइक शेयर कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में एक कॉन्सेप्ट के साथ जिसमें हम सीखेंगे joins के बारे में और डिटेल एक्सप्लेनेशन और joins के कॉन्सेप्ट को प्रॉपर तरीके से क्लियर करेंगे। तो thank you so much for watching this video. Have a wonderful day दोस्तों, हैप्पी लर्निंग, बाय।